Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको बहुत ही सुंदर sleeves design बनाना बताऊंगी, वो भी बहुत ही इजी तरीके से, और ये स्लीव्स बनने के बाद बहुत ही सुंदर लगता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर बॉर्डर को कट कर दी है, लाइनिंग फैब्रिक और बॉर्डर फैब्रिक। अब इसको मेजरमेंट करेंगे, इसका लंबाई है चौदह इंच और इसका चौड़ाई है फाइव पॉइंट फाइव इंच। अब कुछ इस तरीके से इस लाइनिंग फैब्रिक को ऊपर के साइड में रखेंगे और यहाँ पर हाफ इंच मार्जिन छोड़ते हुए इसको सीधा सिलाई कर लेना है। एक साइड सिलाई लग चुकी है, अब दूसरा साइड में भी सिलाई लगा लेना है। दोनों साइड में सिलाई लगाने के बाद कुछ इस तरीके से इसको बाहर की तरफ पलट लेंगे। अब कुछ इस तरीके से सेट कर लेना है। सेट करने के बाद देखिए चारों साइड जो है बॉर्डर को सिलाई करते हुए फिनिशिंग दे देते हैं, तब जाके हमारा जो बॉर्डर है वो अच्छी तरीके से बैठ जाती है। अब जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट करके निकाल देंगे। अब ऊपर वाला पार्ट को तैयार करना है तो डबल फोल्ड करते इसको ले ली है। अब इसको मेजरमेंट करेंगे, इसका लंबाई है सोलह इंच और इसका चौड़ाई है एट पॉइंट फाइव इंच। अब यहाँ से हमें फाइव पॉइंट फाइव रखना है और नीचे के ओर से सेवन पॉइंट में एक निशान लगा देंगे चौक की हेल्प से। अब कुछ इस तरीके से यहाँ पर छोटा सा कट लगा देंगे, मिडिल पॉइंट भी छोटा सा कट लगा देना है। और कुछ इस तरीके से खोलने के बाद जो हमारा मिडिल पॉइंट है यहाँ से दोनों हाथों के मदद से प्लेटेस लगाना स्टार्ट करेंगे। तो कुछ इस तरीके से जो हमने सेवन पॉइंट में एक निशान लगाया, कट करी थी, वहाँ तक ही इस प्लेटेस को लगाना है। एक साइड हमारा यहाँ पर सिलाई लग चुकी है, देखिए कुछ इस तरीके से। अब सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए दूसरा साइड को भी प्लेटेस को भी तैयार कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स देख ही सकते हैं दोनों साइड का जो प्लेटेस है कुछ इस तरीके से। यहाँ पर भी इसको सिलाई लगा लेंगे।
अच्छी तरीके से सेट करने के बाद ही यहाँ पर सिलाई लगाना है। अब देखिए ऊपर के साइड में भी इस प्लेटेस को सेट करना है। तो कुछ इस तरीके से हर एक प्लेटेस को सेट करते जाएंगे। नीचे की ओर ध्यान रखते हुए इसे सेट करना है। अब कुछ इस तरीके से प्लेटेस को सेट करते जाएंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ऊपर वाला पार्ट भी यहाँ पर सिलाई लग चुकी है। अब फिनिशिंग के लिए एक और यहाँ पर सिलाई लगा देती हैं। अब जितना भी देखिए एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट करते हुए निकाल देंगे। अब बॉर्डर और हमारा ऊपर वाला पार्ट दोनों ही कुछ इस तरीके से रखना है और देख लेना है तो हमारा सेम आ रही है। तो कुछ इस तरीके से इस बॉर्डर को ऊपर के साइड में रखेंगे और इसको सीधा सिलाई लगाते हुए सेट कर लेना है। तो फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से हमारा जो डिज़ाइन, हमारा जो स्लीव्स है यहाँ पर बन के रेडी हो चुकी है। जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट करते हुए निकाल देंगे। अब मिडिल में डिज़ाइन बनाने के लिए कुछ इस तरीके से इस डोरी को हम यूज़ करेंगे। इस डोरी को आपको मार्केट में इजीली मिल जाती है, तो आप कुछ इस तरीके से इस डोरी को भी यूज़ कर सकते हैं या फिर फैब्रिक के मदद से भी डोरी बना सकते हैं। तो हमने इसको मिडिल में एक निशान लगा देंगे चौक के हेल्प से, तब जाके इसका जो निशान है लगाने के बाद ये अच्छी तरीके से सीधा में ही इस डिज़ाइन को क्रिएट कर पाएंगे। तो कुछ इस तरीके से इसको क्रॉस कर देंगे और यहाँ पर स्टिच करते जाना है। इसको फिर से क्रॉस करना है कुछ इस तरीके से और फिर से इसको स्टिच कर देंगे। ऐसे ही हम यहाँ पर इस डिज़ाइन को क्रिएट करेंगे। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही इजी है, लेकिन बनने के बाद बहुत ही सुंदर लगता है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए।
नीचे के ओर अच्छी तरीके से इसको लॉक कर देंगे और धागा को यहाँ से कट कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमने मोती को यूज़ करेंगे। आप चाहो तो यहाँ पर एक मोती लगा सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर दो मोती लगाऊंगी। पहले राउंड, पहले एक लगाते लगाते हुए ऊपर के साइड जाऊंगी, उसके बाद फिर से जब नीचे के ओर आऊंगी उसके बाद ही यहाँ पर नीचे के ओर एक और मोती लगाएंगे। तो फ्रेंड्स अभी तक भी चैनल के सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल के सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर से प्रेस करना जब भी हम नए नए वीडियोस को अपलोड करेंगे सबसे पहले मिले आपको। तो देखिए फ्रेंड्स अब हमें और एक मोती को लेना है और इसके ही बगल में इसको सिलाई लगा देंगे तो जाके दोनों ही मोती बहुत ही अच्छी तरीके से एडजस्ट हो जाती है। अगर आप बड़ा मोती ले रही है तो आप एक ही यहाँ पर लगाइएगा। तो हमने छोटा-छोटा दो मोती यहाँ पर लगा दी है, तो देखने में काफ़ी कूल सा लग रही है। तो चलिए फटाफट से इस प्रोसेस को कंप्लीट कर लेते हैं। कुछ इस तरीके से ही लगाना है। अब नीचे की ओर धागा को अच्छी तरीके से लॉक कर देना है। अब नीचे की ओर जो हमारा दो डोरी है इसमें हम छोटा-छोटा फ्लावर लगाएंगे जो कि हमने पहले से ही बना के रखे हैं। तो ये है रोज़ फ्लावर। रोज़ फ्लावर को यहाँ पर सुई धागा के हेल्प से लगाऊंगी। तो कुछ इस तरीके से डोरी को साथ अटैच कर देना है, बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पर लॉक करना है। तो देख ही सकते हैं। तो एक मोती हमने यहाँ पर यूज़ कर, दो मोती यूज़ कर रही हूँ क्योंकि जब भी ये लगाऊंगी तो यहाँ पर थोड़ा सा भी फैब्रिक या फिर कुछ भी दिख सकता है, इसीलिए हमने कुछ इस तरीके से बड़ा मुंह वाला मोती यहाँ पर लगा रही हूँ, जो कि बनने के बाद यहाँ पर कोई सा भी धागा वगैरह नहीं दिखने को मिले। अच्छी तरीके से फिनिशिंग में ये बन के रेडी हुई, इसीलिए हमने इस मोती को यहाँ पर लगा दी है। अब दोनों ही मोती लगा दी है। तो बनने के बाद कुछ इस तरीके से हमारा स्लीव्स रेडी हो चुकी है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो के एक लाइक ज़रूर कर देना। Thanks for watching.